नमस्कार, VKB News की इस खास पेशकश में मैं ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूं, जहां आप देख रहे हैं Desh Pradesh और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरें। मुंबई में ओला टैक्सी ड्राइवर ने एक नाबालिग के साथ न सिर्फ छेड़खानी की बल्कि अश्लील इशारे कर उसके साथ गलत व्यवहार भी किया। तो आर्यन खान को क्लीन चिट मिलने के बाद अब एनसीबी के पूर्व अधिकारी समीर वानखेड़े के खिलाफ कार्रवाई के आदेश जारी कर दिए गए हैं। वहीं लोकसभा सांसद नवनीत राणा की गिरफ्तारी पर संसद की विशेषाधिकार समिति ने महाराष्ट्र के अधिकारियों को तलब किया है। इस बीच पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख को सीने में दर्द, हाई बीपी और कंधे में दर्द के बाद मुंबई के केईएम अस्पताल के आईसीयू में भर्ती कराया गया है। तो उधर मुंबई पुलिस ने एक ऐसे चोर को गिरफ्तार किया है जो महंगे सामान ही नहीं जूते चप्पल तक चुराता था। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
मुंबई में 15 साल की लड़की के साथ छेड़खानी की घटना सामने आई है। पुलिस ने आरोपी ओला ड्राइवर को गोरेगांव इलाके से गिरफ्तार कर लिया है। इस मामले में पीड़ित पक्ष का आरोप है कि मुंबई में ओला टैक्सी ड्राइवर ने उनकी बेटी के साथ सिर्फ छेड़खानी ही नहीं की, बल्कि अश्लील इशारे कर उसके साथ गलत व्यवहार भी किया। यह घटना 25 मई की सुबह 10 बजे तब हुई जब 15 वर्षीय नाबालिग छात्रा भोपाल से मुंबई एयरपोर्ट पर उतरी और उसने वहां से रॉयल पाम स्थित घर जाने के लिए ओला टैक्सी को बुक किया। कुछ देर बाद वहां मुरारी सिंह नाम का ओला टैक्सी ड्राइवर पहुंचा। जब उसने पीड़िता को रॉयल पाम के घर के पास छोड़ा, तब पीड़िता के पास टैक्सी का किराया देने के लिए छुट्टे पैसे नहीं थे। ऐसे में उसने कहा कि मैं छुट्टे पैसे लेकर आती हूँ। तब आरोपी ड्राइवर ने नाबालिग लड़की को अश्लील इशारा करते हुए कहा कि अगर पैसे नहीं है तो नीचे आ जाओ, मैं देता हूँ। पीड़िता के मुताबिक आरोपी ड्राइवर उसे रास्ते में भी घूर घूर कर देखते हुए गाड़ी चला रहा था। इतना ही नहीं, उसने पीड़िता से यह भी कहा कि तुम्हारा अभी कोई दोस्त नहीं होगा, मुझे अपना दोस्त बना लो। इस मामले में पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार करने के लिए एक टीम बनाई थी। टीम ने इलाके में लगे तमाम सीसीटीवी फुटेज और ओला टैक्सी कैब बुकिंग के माध्यम से आरोपी मुरारी सिंह को गोरेगांव वेस्ट से गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी ने भी इस मामले में अपना गुनाह कबूल किया है। फिलहाल उसे 30 मई तक पुलिस कस्टडी में भेजा गया है। अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो द्वारा क्लीन चिट मिलने के बाद अब उन्हें गिरफ्तार करने वाले एनसीबी के पूर्व अधिकारी समीर वानखेड़े के खिलाफ कार्रवाई के आदेश भी जारी कर दिए गए हैं।
नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो में रहते हुए उन्होंने कई बॉलीवुड सेलिब्रिटीज समेत हाई प्रोफाइल लोगों पर नकेल कसी थी, लेकिन आर्यन खान केस के बाद उनकी लोकप्रियता में धीरे धीरे कमी आना शुरू हो गई और वह एक हीरो से विलन बनते चले गए। आर्यन खान को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने पिछले साल 2 अक्टूबर के दिन मुंबई से गोवा जा रहे कार्डेलिया क्रूज से गिरफ्तार किया था। आर्यन खान के साथ अरबाज मर्चेंट और मॉडल मुनमुन धमेचा को भी हिरासत में लिया गया था। इस गिरफ्तारी के बाद उन्हें तकरीबन 27 दिन तक ऑर्थर रोड जेल की सलाखों के पीछे रहना पड़ा था। 28वें दिन आर्यन खान को बॉम्बे हाईकोर्ट ने जमानत पर रिहा किया था। एनसीबी द्वारा आर्यन खान पर यह आरोप लगाया गया था कि उनके पास ड्रग्स बरामद किया गया है, जिसका इस्तेमाल वह क्रूज पर पार्टी के दौरान करने वाले थे। हालांकि आर्यन खान ने इन तमाम आरोपों को सिरे से खारिज किया था। मंत्री नवाब मलिक ने तत्कालीन एनसीबी अधिकारी समीर वानखेड़े के खिलाफ मोर्चा खोला था। एक के बाद एक कई प्रेस कॉन्फ्रेंस लेकर उन्होंने समीर वानखेड़े पर संगीन आरोप लगाए थे। उन्होंने यह कहा था कि समीर वानखेड़े ने फर्जी मामले में आर्यन खान को फंसाया है। इस तरह की कोई रेड कॉर्डेलिया क्रूज पर हुई ही नहीं थी। लोकसभा सांसद नवनीत राणा की गिरफ्तारी पर संसद की विशेषाधिकार समिति ने महाराष्ट्र के अधिकारियों को तलब किया है। संसद की विशेषाधिकार और नैतिकता समिति ने महाराष्ट्र के मुख्य सचिव, पुलिस महानिदेशक और मुंबई पुलिस के आयुक्त को नवनीत राणा की गिरफ्तारी पर मौखिक साक्ष्य के लिए 15 जून को पेश होने को कहा है। समिति ने महिला जिला कारागार भायखला की अधीक्षक को मौखिक सबूत के लिए 15 जून को पेश होने के लिए भी कहा है। विशेषाधिकार और नैतिकता शाखा लोकसभा सचिवालय की ओर से इस संबंध में एक ज्ञापन जारी किया गया है। इसके मुताबिक विशेषाधिकार समिति ने निर्देश दिया है कि महाराष्ट्र सरकार के मुख्य सचिव मनु कुमार श्रीवास्तव को इस विषय पर मौखिक साक्ष्य के लिए समिति के समक्ष 15 जून को दोपहर साढ़े बारह बजे पेश होना होगा। कार्यालय ज्ञापन में आगे कहा गया कि कार्मिक और लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय से अनुरोध किया जाता है कि वह यह सुनिश्चित करे कि अधिकारी विशेषाधिकार समिति लोकसभा के समक्ष ऊपर बताए गए दिन और समय पर उपस्थित हो। इस संबंध में आवश्यक पुष्टि कृपया इस सचिवालय को 7 जून 2022 तक भेजी जा सकती है। इसमें कहा गया है कि गृह मंत्रालय से अनुरोध है कि वह यह सुनिश्चित करे कि अधिकारी बताई गई तारीख और समय पर विशेषाधिकार समिति लोकसभा के सामने निश्चित रूप से पेश हो। आरोप है कि खार पुलिस स्टेशन मुंबई में नवनीत राणा की अवैध रूप से गिरफ्तारी हुई और उनके साथ अमानवीय व्यवहार किया गया था। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार और ऑर्थर रोड जेल में बंद महाराष्ट्र के पूर्व गृहमंत्री अनिल देशमुख को सीने में दर्द, हाई बीपी और कंधे में दर्द के बाद मुंबई के केईएम अस्पताल के आईसीयू में भर्ती कराया गया है। 75 वर्षीय देशमुख इससे पहले भी कई बार अदालत के सामने अपनी बढ़ती उम्र का हवाला देते हुए जमानत की मांग कर चुके हैं। वह साढ़े चार करोड़ की मनी लॉन्ड्रिंग मामले में फिलहाल जेल की सजा काट रहे हैं। वसूली के आरोपों के बाद अनिल देशमुख को पिछले साल अप्रैल में इस्तीफा देना पड़ा था। इसके बाद प्रवर्तन निदेशालय और केंद्रीय जांच ब्यूरो ने उनके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग और भ्रष्टाचार से जुड़े कई केस दर्ज किए थे।
सीबीआई द्वारा उन्हें कस्टडी में लिए जाने के कुछ दिन पहले वे मुंबई के जेजे हॉस्पिटल में एडमिट हुए थे। उस दौरान यह जानकारी सामने आई थी कि देशमुख के कंधे की सर्जरी होनी है और उन्हें अदालत के आदेश के बाद यहां एडमिट करवाया गया। सुप्रीम कोर्ट से सीबीआई जांच रोकने की याचिका खारिज होने के बाद 100 करोड़ की रंगदारी मामले में सीबीआई उनकी कस्टडी लेने वाली थी। सीबीआई इस मामले में उनके पीए संजीव पलांडे, पीएस कुंदन शिंदे और एंटीलिया केस में गिरफ्तार बर्खास्त पुलिस अधिकारी सचिन वजे को पूछताछ के लिए कस्टडी में लेने वाली है। सीबीआई ने 21 अप्रैल 2021 को देशमुख के खिलाफ एफआईआर दर्ज की थी और जांच शुरू की थी। इसी मामले में मुंबई के पुलिस कमिश्नर संजय पांडे से पिछले सप्ताह सीबीआई ने भी पूछताछ की थी। अनिल देशमुख अभी न्यायिक हिरासत में है। उनके बेटे के खिलाफ 7000 पेज की पूरक चार्जशीट ईडी ने दायर की थी। पुलिस ने एक ऐसे चोर को गिरफ्तार किया है जो महंगे सामान ही नहीं, जूते चप्पल तक चुराता था। उसे विनोबा भावे नगर पुलिस ने गिरफ्तार किया है। उसके पास से 14 मोबाइल फोन, धारदार हथियार, नकली ज्वेलरी और विदेशी मुद्रा बरामद हुई है। 30 वर्षीय social media influencer Abhimanyu Gupta लाखों फॉलोअर्स होने के बावजूद घरों के ताले तोड़कर चोरी करता था। अभिमन्यु के खिलाफ धारा 380 के तहत मामला दर्ज कर पुलिस गहराई से जांच कर रही है कि उसने कितनी वारदात को अंजाम दिया। एक अधिकारी ने बताया कि अभिमन्यु सोशल मीडिया पर काफी मशहूर है। वह शानो शौकत की जिंदगी के लिए चोरी करता था। उसके खिलाफ मुंबई, नवी मुंबई और ठाणे में घरों के ताले तोड़कर चोरी के आरोप में केस दर्ज है। वारदात के वक्त अभिमन्यु अपनी पहचान छुपाने के लिए टोपी और चेहरे पर मास्क पहनता था। पुलिस उपनिरीक्षक पद्माकर पाटिल के अनुसार शिकायत दर्ज होने के बाद पुलिस ने 150 से अधिक सीसीटीवी कैमरों को खंगाला। टोपी और मास्क पहने होने के कारण वह पहचान में नहीं आता था। एक फुटेज में एक जगह जब वह अपनी टोपी और मास्क उतारते हुए दिखाई दिया तो पुलिस को उसकी पहचान करने में आसानी हुई। मुखबिर की मदद से आरोपी के कुर्ला में आने की सूचना मिलने पर उसे जाल बिछाकर गिरफ्तार कर लिया गया। आरोपी ने कबूल किया कि उसने मुंबई में 15 से ज़्यादा घरों के ताले तोड़े, जिनमें से 4 कुर्ला में थे। उसने पूछताछ में बताया कि वह घर के बाहर रखे चप्पल और जूते भी चुरा लेता था। उसके पास जूते चप्पलों से भरे 4 बैग मिले हैं। वह कसिनो में जुआ खेलने और महंगे कपड़े खरीदने के लिए चोरी करता था।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजकोट के एटकोट में नवनिर्मित अस्पताल का उद्घाटन किया। इस दौरान मोदी ने कहा कि जब सरकार के प्रयास में जनता का प्रयास जुड़ जाता है तो सेवा करने की हमारी शक्ति भी बढ़ जाती है। तो पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान के नेतृत्व वाली पंजाब सरकार ने राज्य में 424 लोगों को दी गई सुरक्षा वापस ले ली है। वहीं भगवान जगन्नाथ 1 जुलाई को भक्तों को दर्शन देंगे और नगर भ्रमण करेंगे। इसके लिए ओडिशा के पुरी में रथ बनाने का काम तेजी से चल रहा है। इस बीच देर रात बीएसएफ के जवानों ने सीमा पार से उड़कर आए पाकिस्तानी ड्रोन पर फायरिंग करके उसे भारतीय सीमा में प्रवेश करने से रोक दिया। तो उधर ज्ञानवापी को लेकर सुनवाई से पहले एक बड़ा विवाद सामने आया है, जिसमें मस्जिद की जमीन को लेकर घोटाले की बात कही गई है। देश भर की इन 5 बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजकोट के एटकोट में नवनिर्मित अस्पताल का उद्घाटन किया। इस दौरान उनके साथ गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल भी मौजूद रहे। पीएम मोदी ने कहा कि जब सरकार के प्रयास में जनता का प्रयास जुड़ जाता है तो सेवा करने की हमारी शक्ति भी बढ़ जाती है। राजकोट में बना यह अस्पताल इसका बड़ा उदाहरण है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि आज जब गुजरात की धरती पर आया हूँ तो मैं सिर झुकाकर गुजरात के सभी नागरिकों का आदर करना चाहता हूँ। आपने मुझे जो संस्कार और शिक्षा दी, समाज के लिए जीने की बातें सिखाई, उसी की बदौलत मैंने मातृभूमि की सेवा में कोई कसर नहीं छोड़ी। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, इस मंत्र पर चलकर हमने देश के विकास को एक नई गति दी है। इन आठ सालों में हमने पूज्य बापू और सरदार पटेल के सपनों का भारत बनाने के लिए ईमानदार प्रयास किए हैं। गरीबों की सरकार होती है तो कैसे उसकी सेवा करती है, उन्हें सशक्त करने के लिए काम करती है, ये आज पूरा देश देख रहा है। सौ साल के सबसे बड़े संकट काल में भी देश ने ये लगातार अनुभव किया है। केंद्र में भाजपा के नेतृत्व वाली एनडीए की सरकार राष्ट्रीय सेवा के आठ साल पूरे कर रही है। इन वर्षों में हमने गरीब की सेवा, सुशासन और गरीब के कल्याण को सर्वोच्च प्राथमिकता दी है। जब हर नागरिक तक सुविधाएं पहुंचाने का लक्ष्य होता है तो भेदभाव भी खत्म होता है, भ्रष्टाचार की गुंजाइश भी नहीं होती। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान के नेतृत्व वाली पंजाब सरकार ने राज्य में 424 लोगों को दी गई सुरक्षा वापस ले ली है। जिन लोगों की सुरक्षा हटाई गई है उनमें कई सेवानिवृत्त पुलिस अधिकारी, धर्मगुरु और राजनीतिक हस्तियां शामिल है। इससे पहले अप्रैल में पंजाब सरकार ने पूर्व मंत्रियों, पूर्व विधायकों और अन्य नेताओं सहित एक सौ चौरासी लोगों की सुरक्षा वापस लेने का आदेश दिया था। गौरतलब है कि पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी, कैप्टन अमरिंदर सिंह के बेटे रानिंदर सिंह और कांग्रेस विधायक प्रताप सिंह बाजवारे की पत्नी के परिवार की सुरक्षा पिछले महीने वापस ले ली गई है। सुरक्षा को वापस लिए जाने का एक कारण यह भी बताया जा रहा है कि पंजाब पुलिस पहले से ही कर्मचारियों की कमी से जूझ रही है। ऐसे में कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए आम स्थानों पर सुरक्षा कर्मियों की कमी को पूरा करना मुश्किल हो रहा है। पंजाब में सुरक्षा और पुख्ता करने के लिए लगभग 2000 अतिरिक्त अर्धसैनिक बल के जवानों को तैनात किया जाएगा, क्योंकि नियमित तौर पर ऐसी जानकारी मिल रही है कि कुछ तत्व राज्य में अशांति पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह के साथ बैठक के बाद यह बात कही, जिन्होंने उन्हें केंद्र सरकार की ओर से हर संभव मदद का आश्वासन दिया। मान ने कहा कि गृह मंत्री ने उनसे कहा कि राष्ट्रीय सुरक्षा से कोई समझौता नहीं, यह दलगत राजनीति से ऊपर है और केंद्र सरकार पंजाब सरकार को हर संभव मदद मुहैया कराएगी। भगवान जगन्नाथ 1 जुलाई को भक्तों को दर्शन देंगे और नगर भ्रमण करेंगे। इसके लिए ओडिशा के पुरी में रथ बनाने का काम तेजी से चल रहा है। करीब 800 कारीगर दिन रात रथ बनाने में जुटे हुए हैं। अब तक करीब 60% काम हो चुका है। भक्तों में भी जबरदस्त उत्साह है। दरअसल दो साल बाद कोरोना मुक्त वातावरण में रथ यात्रा निकलेगी। इसमें देश विदेश के 20 लाख से अधिक भक्तों के शामिल होने की संभावना जताई जा रही है। इस बार की रथ यात्रा में 20 लाख से अधिक भक्तों के शामिल होने की संभावना जताई जा रही है।
जगन्नाथ मंदिर के पुजारी राजेंद्र कर ने बताया कि रथ निर्माण के लिए तिथियां निर्धारित है। बसंत पंचमी यानी सरस्वती पूजा के दिन से रथ के लिए लकड़ी आनी शुरू हो जाती है। नरसिंह चतुर्दशी को एक पहिया पूरा हो जाता है। इस बार संबलपुर, क्योंझर, बरगढ़ समेत अन्य जगहों से लकड़ी आई है। भगवान जगन्नाथ, उनके भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा तीनों के रथ बनते हैं और रथों के नाम और आकार अलग अलग है। नंदीघोष में सवार होते हैं। इस बार के आयोजन में कई और खूबियां भी जोड़ी गई है। नंदीघोष में भगवान जगन्नाथ सोलह पहिए वाले इस रथ को बनाने में सात सौ बयालीस लकड़ी के टुकड़े लगते हैं। ऊंचाई 45 फीट 6 इंच होती है। तलध्वज में बलभद्र चौदह पहिए वाले रथ को बनाने में लकड़ी के 731 टुकड़े काम में लिए जाते हैं। ऊंचाई 45 फीट होती है। देवदलन में बहन सुभद्रा इस रथ में 12 पहिए होते हैं। इसे बनाने में 711 लकड़ी के टुकड़े लगते हैं। इस रथ की ऊंचाई 44 फीट होती है। 800 कारीगर दिन रात रथों के निर्माण में जुटे हुए हैं। देर रात को बीएसएफ के सेक्टर गुरदासपुर के अधीन आती बीएसएफ की अंठावन बटालियन की बॉर्डर आउटपोस्ट चौतरा पर तैनात बीएसएफ के जवानों ने सीमा पार से उड़कर आए पाकिस्तानी ड्रोन पर फायरिंग करके उसे भारतीय सीमा में प्रवेश करने से रोक दिया। घटना की जानकारी मिलते ही बीएसएफ के अधिकारी जायजा लेने के लिए पहुंचे। जानकारी के मुताबिक बीएसएफ की अंठावन बटालियन की उक्त पोस्ट पर तैनात जवानों ने रात करीब दो बजे भारत सीमा पर पाकिस्तानी ड्रोन उड़ता हुआ देखा। इसको देखने के बाद बीएसएफ के जवानों ने गोलीबारी शुरू कर दी, जिसके बाद ड्रोन वापस पाकिस्तान की तरफ चला गया। बीएसएफ के जवानों ने पंजाब पुलिस के कर्मचारियों के सहयोग से सर्च अभियान चलाया, लेकिन इस दौरान कोई भी संदिग्ध वस्तु हाथ नहीं लगी। गौरतलब है कि बीएसएफ के सेक्टर गुरदासपुर की राष्ट्रीय सीमा पर इससे पहले भी करीब तीन दर्जन से अधिक बार अलग अलग पोस्टों पर पाकिस्तानी ड्रोन भारतीय क्षेत्र में प्रवेश करने की कोशिश की गई थी, लेकिन सीमा पर तैनात जवानों ने ड्रोन पर फायरिंग कर उनके मंसूबों को नेस्तनाबूद कर दिया। पड़ोसी देश पाकिस्तान अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। वह एक तरफ नियंत्रण रेखा पर युद्ध विराम करता है तो दूसरी ओर पंजाब और कश्मीर को अस्थिर करने के लिए लगातार पंजाब की सीमा से ड्रोन के जरिए हथियार और हेरोइन गिराने की फिराक में लगा रहता है। पिछले एक साल में पकड़े गए खालिस्तानी आतंकियों ने इस आशंका को सही साबित किया है। वाराणसी का ज्ञानवापी परिसर मस्जिद है या मंदिर, इसे लेकर विवाद लगातार जारी है। इस मामले पर रोज नए दावे किए जा रहे हैं। अब ज्ञानवापी को लेकर सुनवाई से पहले एक बड़ा विवाद सामने आया है, जिसमें मस्जिद की जमीन को लेकर घोटाले की बात कही गई है। आरोप लगाने वाला शख्स मुस्लिम समाज का ही एक बुनकर है। बुनकर मुख्तार अंसारी ने अंजुमन इंतजामिया कमेटी पर कई सवाल उठाए हैं। साथ ही कहा कि एक सौ उनचालीस साल पहले खसरे के मुताबिक जमीन इकतीस बिस्वा थी, मगर सर्वे रिपोर्ट में चौदह बिस्वा बताई जा रही है। बाकी की जमीन कहाँ गई, ये अवाम को जानने का हक है। ये जमीन घोटाला आखिर कैसे हुआ है? बुनकर मुख्तार अंसारी ने कहा कि ज्ञानवापी मस्जिद की जमीन को लेकर कोर्ट में पहले से मुकदमे चल रहे थे, मगर कभी हमने हस्तक्षेप नहीं किया था।
सर्वे की रिपोर्ट आने के बाद जब उसकी नकल के आधार पर हमने जांच पड़ताल की तो यह पाया कि मस्जिद की ज़मीन महज लगभग चौदह हज़ार वर्ग फीट के आसपास आती है। इसका मुआयना शुरू किया। पहले नगर निगम गए, फिर वक्फ बोर्ड गए, इसके बाद रेवेन्यू ऑफिस गए और अठारह का नक्शा हम लोगों ने निकलवाया। नकल बहुत ही मुश्किल से मिली थी। नकल से पता लगा कि ब्रिटिश हुकूमत के दौरान वर्ष अठारह में आराजी नंबर नौ एक तीन शून्य यानी ज्ञानवापी मस्जिद की ज़मीन लगभग इकतीस बिस्वा थी। इस पर हमने अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी के लोगों से कहा कि आप लोग स्थिति स्पष्ट करें। हमने पूछा, जो बात अवाम को बतानी चाहिए वह आप लोग बताते नहीं है, जो नहीं बताना चाहिए वह बताते हैं। उन लोगों को हमारी बात बहुत खराब लगी और हमें गद्दार कहा गया।
पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान में हर समस्या के लिए पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान को ही दोषी ठहराया है। तो नासा ने आधिकारिक तौर पर पुष्टि कर दी है कि वो एलियंस की तलाश करने के लिए आधिकारिक तौर पर सर्च मिशन की शुरुआत कर रहा है। वहीं अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका को यूक्रेन की सहायता के ऊपर अपने यहाँ स्कूलों की सुरक्षा पर फंडिंग को प्राथमिकता देनी चाहिए। इस बीच टेक्सास स्कूल हमले की जांच से जुड़े शीर्ष सुरक्षा अधिकारी ने कहा कि पुलिस ने युवाल्डे शहर के रॉब एलिमेंट्री स्कूल में हुए हमले में प्रतिक्रिया देने में गलती की। तो उधर पुतिन ने कहा कि विदेशी कंपनियों का रूस छोड़ना फायदे की बात है। इन कंपनियों के रूस छोड़ने से वह खुश है क्योंकि इससे स्थानीय उद्योग उनकी जगह ले सकेंगे। दुनिया भर की इन पांच बड़ी और खास खबरों को जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।
प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री और तहरीक इंसाफ पार्टी के अध्यक्ष इमरान खान के विदेशी साजिश वाले आरोपों को खारिज कर दिया है। उल्टा उन्होंने देश में हर समस्या के लिए इमरान को ही दोषी ठहरा दिया है। ग्यारह अप्रैल को पीएम का पदभार संभालने के बाद पहली बार देश को संबोधित करते हुए शहबाज शरीफ ने कहा है कि देश में बढ़ता कर्ज, महंगाई और बढ़ते आर्थिक संकट के लिए पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान ही जिम्मेदार है। शहबाज शरीफ ने पेट्रोलियम उत्पादों की बढ़ती महंगाई पर बात करते हुए कहा कि दाम इसलिए बढ़ाए गए हैं क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने वस्तुओं पर से सब्सिडी हटाने को कहा था। पिछली सरकार ने जानबूझकर तथ्यों को छिपाया है। मैं उन्हें यह याद दिलाना चाहता हूँ कि आपने आईएमएफ के साथ सौदा किया था, न कि हमने किया था। इमरान खान ने ही उनकी कठोर शर्तों को स्वीकार किया था। इमरान खान ने देश को आर्थिक संकट की तरफ धकेल दिया है। इधर पेट्रोलियम उत्पादों के दाम बढ़ाने की घोषणा के बाद पाकिस्तान सरकार ने प्रति महीने 28 बिलियन पाकिस्तानी रुपए का राहत पैकेज जारी करने की घोषणा की है। इस घोषणा का उद्देश्य पेट्रोल डीजल के बढ़ती कीमतों के भार से आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को राहत पहुंचाया जा सके। प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने कहा कि इस राहत पैकेज के तहत 14 मिलियन परिवारों में हर एक को 2000 पाकिस्तानी रुपए दिए जाएंगे। जानकारी के मुताबिक ऐसे परिवारों की संख्या पाकिस्तान में कुल पचासी मिलियन है।
अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने आधिकारिक तौर पर पुष्टि कर दी है कि वो एलियंस की तलाश करने के लिए आधिकारिक तौर पर सर्च मिशन की शुरुआत कर रहा है। नासा की तरफ से पुष्टि की गई है कि बार बार यूएफओ दिखने की कई घटनाओं के बाद आधिकारिक तौर पर एलियंस खोजने के मिशन में शामिल हो रहा है। दरअसल इस महीने अमेरिकी संसद में चौवन वर्षों में पहली बार अनआइडेंटिफाइड एरियल फिनोमेना पर पहली सार्वजनिक कांग्रेस की सुनवाई के बाद यूएफओ और एलियंस की खोज को लेकर कई सवाल उठे। वहीं संसद में सुनवाई के दौरान पता चला कि अमेरिकी रक्षा मंत्रालय पेंटागन ने एक स्पेशल टास्क फोर्स का गठन कर रखा है, जिसका काम अज्ञात हवाई घटनाओं पर नजर रखना है, जिसे आमतौर पर यूएपी या यूएफओ के रूप में जाना जाता है। इस टास्क फोर्स का काम पुरानी और नई रिपोर्ट्स के आधार पर यूएफओ पर रिसर्च करना है। नासा के एक प्रवक्ता ने पुष्टि करते हुए कहा कि हम इस बात का मूल्यांकन कर रहे हैं कि यूएफओ की समझ में विस्तार लाने के लिए हम अपनी अंतरिक्ष आधारित जानकारियों का विस्तार कैसे करें और स्पेशल टास्क को हम ज़्यादा से ज़्यादा मदद कैसे करें। हमने इसके लिए कई सरकारी संस्थाओं के साथ परामर्श किया है। सबसे पहले हम उन चश्मदीद से बात करेंगे जिन्होंने सबसे पहले यूएफओ को देखा था और फिर हम नासा के खगोलविदों से बात करेंगे। इसके साथ ही हम अलग अलग घटनाओं के वक्त के पुराने वीडियो की गहनता से जांच करेंगे और अगर किसी भी तरह की कुछ भी नई जानकारी मिलती है तो हम स्पेशल टास्क फोर्स के साथ शेयर करेंगे। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने टेक्सास के प्राइमरी स्कूल में हुए हमले पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि अमेरिका को यूक्रेन की सहायता के ऊपर अपने यहाँ स्कूलों की सुरक्षा पर फंडिंग को प्राथमिकता देनी चाहिए। पूर्व राष्ट्रपति ने कहा कि अगर अमेरिका यूक्रेन को सहायता के रूप में अरबों डॉलर दे सकता है तो इस बात में कोई संदेह होना ही नहीं चाहिए कि अपने बच्चों को सुरक्षित रखने के लिए जिस भी चीज़ की ज़रूरत होगी वह उसे करने में सक्षम है। पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति का यह बयान यूवाल्डे में रॉब एलिमेंट्री स्कूल में हुए हमले के तीन दिन बाद आया है। इस हमले में कुल 21 लोगों की मौत हो गई, जिसमें से 19 छोटे बच्चे थे। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति ने कहा कि हमने इराक और अफगानिस्तान में खरबों खर्च किए, लेकिन उससे कुछ भी हासिल नहीं हुआ। इस महीने की शुरुआत में अमेरिकी संसद ने यूक्रेन को सैन्य सहायता के रूप में करीब 40 अरब डॉलर देने के लिए वोट किया। फरवरी में यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद से अभी तक अमेरिका चौवन अरब डॉलर की मदद कर चुका है। इस बीच अमेरिका में बंदूक रखने पर सख्त नियंत्रण की भी मांग उठी है। ट्रंप ने इस तरह की किसी भी मांग को खारिज करते हुए स्कूलों की सुरक्षा के लिए फुल ओवरहॉलिंग का प्रस्ताव रखा। अपने संबोधन के दौरान ट्रंप ने इस हमले में मारे गए लोगों का नाम पढ़कर उन्हें याद किया। उन्होंने कहा कि हाल का अमेरिकी दौर बुरे हालात में है और इससे निपटने के लिए लोगों को ही आगे आना होगा। टेक्सास स्कूल हमले की जांच से जुड़े शीर्ष सुरक्षा अधिकारी ने कहा कि पुलिस ने यूवाल्डे शहर के रॉब एलिमेंट्री स्कूल में हुए हमले में प्रतिक्रिया देने में गलती की। उन्होंने कहा कि जिस समय हमलावर स्कूल के भीतर गोलियां बरसा रहा था, उस वक्त तुरंत कक्षा में घुसकर उसे रोकने में पुलिस असफल रही। यह एक गलत निर्णय था। मंगलवार को हुए इस हमले में 21 लोगों की मौत हो गई थी, जिसमें से 19 बच्चे थे और इनमें से ज़्यादातर की उम्र पाँच साल से सात साल के बीच थी। शीर्ष पुलिस अधिकारी ने कहा कि अगर मुझे लगा कि यह मददगार होगा तो मैं निश्चित तौर पर माफ़ी मांगूंगा। उन्होंने माना कि जिस कमरे में फायरिंग हो रही थी, अधिकारियों ने वहां प्रवेश करने में देरी की। वहीं अंदर कक्षा में मौजूद विद्यार्थी लगातार फोन करके पुलिस से अंदर आने की गुजारिश कर रहे थे। स्कूल में पुलिस के आने से लेकर कक्षा में प्रवेश करने में 40 मिनट का अंतर था, यानी स्कूल में आने के 40 मिनट बाद पुलिस ने उस जगह घुसने का निर्णय लिया जहां गोलीबारी हो रही थी। यही नहीं, घटनास्थल पर पहुंचे वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों ने स्कूल के चौकीदार की चाबी लेकर आने का इंतजार किया था। उसका अनुमान था कि यहाँ कोई भी बच्चा खतरे में नहीं है या फिर हमलावर ने सबको मार दिया है। रूस द्वारा यूक्रेन पर हमला किए जाने के बाद से ही बड़ी अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों ने रूस छोड़ना शुरू कर दिया था। इनमें बीपी से लेकर मैकडोनाल्ड्स तक हर क्षेत्र की मल्टीनेशनल कंपनियां शामिल है। इस वजह से रूस की अर्थव्यवस्था को भारी नुकसान पहुंचा है। वहां हजारों लोगों की नौकरियां चली गई है और लोगों के लिए सामान खरीदना भी मुश्किल हुआ है। कहा जा रहा है कि देश इस वक्त उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ के बिखरने के बाद से सबसे ज़्यादा उथल-पुथल से गुजर रहा है, किंतु पुतिन ने इसके लिए ईश्वर का धन्यवाद किया। रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि विदेशी कंपनियों का रूस छोड़ना फायदे की बात है। इन कंपनियों के रूस छोड़ने से वह खुश है क्योंकि इससे स्थानीय उद्योग उनकी जगह ले सकेंगे। रूस अब भी नई तकनीकें और ऐशो आराम की चीज़ें हासिल करने के रास्ते खोज लेगा। दरअसल यूक्रेन में रूस की सैन्य कार्रवाई एक ऐतिहासिक घटना है जो रूस के इतिहास को नई दिशा में मोड़ने वाला साबित होगा। उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ के टूटने के बाद से अमेरिका ने रूस को शर्मिंदा किया है और रूस की अमेरिका के खिलाफ एक क्रांति है। इस युद्ध के बाद से अमेरिका ने रूस को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अलग-थलग करने की तमाम कोशिशें की है। बेहद कड़े आर्थिक और वित्तीय प्रतिबंध लगाए गए हैं और रूस के उत्पादकों की अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बिक्री को मुश्किल बना दिया है। अमेरिका ने रूस का तेल खरीदना भी बंद कर दिया है। हालांकि इस वजह से दुनिया में भी आर्थिक संकट पैदा हो गया है क्योंकि सप्लाई चेन बाधित हुई है। इसके अलावा रूस से आने वाले उत्पाद जैसे कि अनाज, खाने का तेल, खाद और ईंधन की कीमतें भी आसमान पर है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।